Hi guys, this is Vineet here, welcome to my channel. तो फाइनली आज SBI PO का मेंस हो गया। तो इस साल के बैंक के सभी मेंस एग्ज़ाम हो चुके हैं विद दिस। तो आज मैं SBI PO mains exam दिया मैंने, तो मैं उसका एनालिसिस लेके आया हूँ। सो बेसिकली मैं बताता हूँ क्या क्या मैंने किया और मुझे क्या लगता है कि कितना कट ऑफ और ये सब होगा। तो मैं पहले आपको क्वेश्चंस बता देता हूँ मैं जितना मुझे मिला। बाकी दो चार ही क्वेश्चन मुझे नहीं मिले GA के, तो आप वो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। सो GA 60 मार्क्स का था, जैसे कि आप जानते हैं इस बार सबसे ज़्यादा GA का ही नंबर है, और 60 मार्क्स है और 50 क्वेश्चंस हैं। तो हर एक क्वेश्चन 1.2 मार्क्स का था, 1.2 मार्क्स ईच, और नेगेटिव गलत हुआ तो नेगेटिव वन, वन फोर्थ होगा इसका, डिवाइड बाय फोर कर लेंगे तो पॉइंट थ्री नेगेटिव हो जाएगा अगर आपने गलत किया तो। तो एक ये क्वेश्चन था। तो most of the question November, December, जनवरी से ही थे। कुछ कुछ क्वेश्चन, एक आध क्वेश्चन अप्रैल और जून ये सबसे आ गए थे, एक आध दो चार दो तीन क्वेश्चन, ज़्यादा नहीं थे। बाकी कुछ कुछ स्टैटिक थे, वो मैंने कवर किया है, आपको नीचे मैं दिखाता हूँ बेसिकली। लेकिन इसी से लगभग बल्क पार्ट जो था 50 क्वेश्चंस का इसी में से था। सो, एक क्वेश्चन ये था, इंडिया का पहला प्राइवेट एग्री मंडी सह्याद्री फार्मा प्रोड्यूसर कंपनी, ये काफ़ी आपने देखा होगा। तो ये किस चीज़ के लिए था? ये ग्रेप्स के लिए था, जैसे कि आप जानते हैं। तो ये नासिक। तो आ, इससे पहले मैं ये भी बता देता हूँ, मेरे अटेम्प्ट्स 30 रहे, 30 अटेम्प्ट्स किए मैंने GA में। तो इसमें मुझे पता था मेरे 22-24 सही है, तो मैंने पाँच छः थोड़ा पाँच छः ही गेस वर्क किया है, इतना भी नहीं किया है। तो मेरे को पता है कि मुझे 24 के आसपास तो आ ही जाएगा, 20 प्लस तो डेफिनेटली आएगा। सो, देखते हैं, आपका बताइएगा आपने कितना अटेम्प्ट किया GA में। सो, एक क्वेश्चन था येस बैंक का हाईएस्ट शेयर होल्डर, तो वो SBI है। B twenty head, business twenty business वाला जो ग्रुप बना है G twenty के लिए, सिविल ट्वेंटी ये सब भी बना है, तो उसका एन चंद्रशेखरन है, ये टाटा से रिलेटेड है, आप जानते होंगे। टोटल क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज पूछा था, तो ये छः है, पहले सात थे। उसमें ब्रिक वर्क का आपने सुना होगा, इनका लाइसेंस अभी काट दिया है, तो ये लोग अभी नहीं कर सकते हैं। सो ये क्वेश्चन था। फिर CBDC retail, retail वाला फेस का पूछा था, ना कि होलसेल। तो इसमें कौन सा बैंक नहीं है, तो इसमें जैसे कि आप जानते हैं आ, चार बैंक्स थे स्टार्टिंग में, उसमें ऑप्शन में कौन सा नहीं है पूछा था, तो एक्सिस है, एक्सिस बैंक नहीं है। तो कौन से कौन से थे? Yes, IDFC first, आईसीआईसीआई और एसबीआई, ये चार बैंक्स है मतलब पहले फेज में, एक्सिस नहीं है, तो इसका आंसर एक्सिस होगा। फिर शरद कमल अचंता, ये टेबल टेनिस से रिलेटेड है प्लेयर, काफ़ी फेमस है। और इनने कितना मेडल जीता ये पूछा गया था, तो ये चार। आईएनएस वजीर का क्लास पूछा गया था, तो ये तो सबको पता था कि फिफ्थ स्कॉर्पियन क्लास है। तो ये जो शिप्स इंडियन नेवी शिप जो होते हैं आईएनएस, इनका जो पहला जो आता है ना, उन्हीं के पहला जो भी शिप आता है उसी के क्लास का होता है ये। तो आपको पता है कि आ, कलवारी से स्टार्ट हुआ था, आईएनएस कलवारी, करंज और एक और केस से है, फिर वेला आता है, फिर वजीर आता है और फिर वागशीर आता है। तो कलवारी क्लास होगा इसका आंसर सेवेंथ का। फिर एसबीआई का इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड का पूछा था, nine seven, nine point seven कुछ नाइन सेवन एट वन करोड़ का शायद बॉन्ड है, तो वो कितना इशुएंस टाइम क्या है उसका, तो वो फिफ्टीन ईयर्स का है। इनने दो बॉन्ड्स किए एसबीआई ने, एक दस हज़ार करोड़ का भी किया, वो टेन ईयर्स का था, बट इसमें nine point seven eight one का पूछा था, नाइन सेवन एट वन करोड़ का, तो वो पंद्रह साल होगा इसका आंसर। फिर उत्कर्ष टू पॉइंट ओ, ये तो एक्चुअली ये जैन जैन में ही है शायद, तो इसका मीडियम इसका पूछा था नॉट वाला चीज़ कि कौन सा इनमें से सही नहीं है, तो I think मैंने जो मार्क किया था वो सही नहीं है, वो एक ही ऑप्शन था शायद, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी एट ऑप्शन में दिया हुआ था, तो ये गलत है क्योंकि ये मीडियम मीडियम टर्म के लिए था शायद, ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फाइव है मीडियम टर्म के लिए। तो ऑप्शन देख के पता चल रहा था मतलब कौन सा सही है और नहीं, वैसे तो वन ही था, बाकी इसका सिक्स विजन स्टेटमेंट है और वो सब था वो सही था, तो ये वाला स्टेटमेंट गलत था। फिर who does have does not have था question, does not have shares in UTI asset management company, तो इसमें bank of Baroda, Canara, LIC, SBI ये सब शायद ऑप्शन में था। इसका आंसर मैंने मार्क नहीं किया तो मुझे पता नहीं है, आप बताइएगा, आप सर्च कर सकते हैं जो मैंने नहीं लिखा है उसके बारे में, आपको क्वेश्चन क्योंकि मिल जाएंगे सब इधर। तो के अलग का अभी रिसेंटली डेथ हुआ है, तो वो कौन सा प्रोफेशन था उनका, तो इकोनॉमिस्ट हैं वो, आपने सुना होगा अलग कमेटी के बारे में, तो वो इससे पता चलता है इकोनॉमिस्ट हैं वो। फन स्कूल इनिशिएटिव लॉन्च किसने किया है, ये मेरा गलत हो गया है, मैंने मेटल की मेटल शायद ऑप्शन में था तो मैंने मेटल कर दिया, बट एक्चुअली ये एमआरएफ है, मैंने सर्च किया। फिर पैराडाइज ऑफ फूड लैंग्वेज पूछा, इसका लैंग्वेज पूछा था, ये बुक है तो ये उर्दू है। एक्सचेंज ट्रेडेड फंड लॉन्च कब हुआ, तो ये 2002 में लॉन्च हुआ था।
ये कब होता है लीड बैंक का मीटिंग्स जो है वो कब कितना होना चाहिए, ये आरबीआई के अकॉर्डिंग, तो ये at least once in a quarter होना चाहिए। फिर टोटल स्मॉल फाइनेंस बैंक ये तो बिल्कुल ही पता होना चाहिए, बारह है। इसमें एसबीआई क्लर्क के मेंस में भी पूछा था लेटेस्ट कौन सा है, तो लेटेस्ट यूनिटी है। पेमेंट बैंक कितने हैं तो पता है सबको कि छः है, मतलब पता होना चाहिए छः है। कब स्टार्ट हुआ ये सब सब पता होना चाहिए। फिर ये ministry of power launched a procurement of agriculture, ये कितने ईयर के लिए, तो ये फाइव ईयर, ये आंसर था। फिर Asian cup table tennis championship में कौन जीता है फर्स्ट एवर फीमेल, तो ये मनिका बत्रा है, काफ़ी फेमस प्लेयर है ये, और अचंता शरद कमल इंडिया के। फिनफ्लुएंसर रेगुलेटर, तो ये यूट्यूब कम्युनिटी कम्युनिटी के लिए, यूट्यूब कम्युनिटी पे जो शेयर्स या शेयर्स या स्टॉक्स को रिलेटेड जो इन्फ्लुएंसर्स है जो बताते हैं या सजेस्ट करते हैं, तो उनके लिए ये शेयर्स और स्टॉक्स का बात जहाँ आता है उधर सेबी आता है, तो इसका आंसर सेबी होगा। तो उनके लिए रेगुलेट करने के लिए उनको कि कोई मिसगाइड ना हो कस्ट, जो भी रिटेल इन्वेस्टर्स है उसके लिए सेबी ने ये सोचा है फिनफ्लुएंसर रेगुलेटर बनने के लिए, सो रेगुलेट करने के लिए। फिर ये एन एफ एस आई था, I think twenty nineteen to twenty four तक होगा ये। टर्म पूछा था कितने टर्म तक है, मैंने मार्क नहीं किया बट आई थिंक ये होगा, आई वॉज नॉट श्योर तो मार्क नहीं किया मैंने। सो ई मैंडेट लिमिट पूछा था कितना है, आरबीआई ने जो बोला है, चेंज हुआ है जो, आई थिंक ये होगा, बट ये भी मैंने मार्क नहीं किया। ये जी एन पी ए का gross not non performing asset का रेशियो पूछा था, सॉरी ए डेट पूछा था, अभी 5.8% हो गया था एंड ऑफ मार्च 2022 में, तो पीक कितना था, पीक कब था, तो पीक 2017-18 था, ये पूछा था। जेम सहाय से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था, ये मुझे याद नहीं है, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन था। फिर माइनॉरिटी कम्युनिटी कौन सा इंडिया में सबसे ज़्यादा, तो आई थिंक पारसी होगा, ये बहुत कम है, बहुत zero point zero zero something होगा। बाकी ऑप्शन में जैन्स थे, सिख, क्रिश्चियंस और बुद्धिस्ट कम्युनिटी था। तो इतना तो मुझे पता था सिख और क्रिश्चियंस काफ़ी हैं, तो बुद्धिस्ट भी काफ़ी है। जैन और पारसी में ही मुझे डाउट था, बुद्धिस्ट में थोड़ा सा, बट पारसी पता था कि काफ़ी कम है कम्युनिटी, तो वही मार्क किया मैंने और सही है वो। G S T forty seventh meeting में टैक्स एग्जेम्पशन कौन सा हुआ है, तो ये मैंने तो ई वी मार्क कर दिया, बट आई थिंक ई वी सही नहीं है। ऑल ऑल आर वैसा एक ऑप्शन था, शायद वो सही होगा। आप बताइएगा आपने क्या किया, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं चल रहा है इसका कि आंसर क्या होगा, ये शायद मेरा गलत हो गया। तो इसका होगा ऑल आर टैक्स्ड, एज पर जीएसटी। तो कोई भी ऐसा नहीं है जो एग्जाम्प्ट हुआ है, वैसा आई थिंक वैसा भी एक ऑप्शन था, तो वो होगा आंसर। जी पावर का एमओयू किसके साथ हुआ है, तो ये एनटीपीसी है। फिर रशिया का ऑयल परसेंट क्रूड ऑयल का सप्लाई कितना हो गया है, वो आई थिंक 22% है। ये मुझे याद नहीं आ रहा मैंने क्या मार्क किया, आई थिंक मैंने गलत कर दिया शायद, तो ये क्वेश्चन था। फिर एक एनसीएलटी रिगार्डिंग क्वेश्चन था, ये क्या था एग्जैक्टली क्वेश्चन मुझे याद नहीं। एक कंज्यूमर कॉन्फिडेंस सर्वे रिलेटेड था। फिर PLI scheme on export और मैन्युफैक्चरिंग टेन्योर, इसमें टेन्योर कितना, कितने साल का है, कितने सेक्टर्स है, तो ऐसा 12, 14, 16 ऐसे सेक्टर्स दिए हुए थे, तो ये मैंने मार्क नहीं किया, एक ये क्वेश्चन था। फिर पेटीएम का शेयर्स 4.5% किसने सेल किया, तो सॉफ्ट बैंक का आंसर, इसमें कनाडा और कुछ कुछ ऐसे ऑप्शंस थे, तो इसका आंसर सॉफ्ट बैंक होगा। फिर लफार्ज का था जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट कर रही है, ये कौन से कंट्री का है, तो ये फ्रांस का है। फिर एडवांस टैक्स कितना आई थिंक कितना पे कर सकते हैं, वैसा कुछ क्वेश्चन था शायद, आ, और ऑप्शन में कुछ ऐसा 75%, 25% वैसे कुछ ऑप्शन थे, ये मैंने किया नहीं है। फिर वर्ल्ड कांग्रेस ऑफ अकाउंटेंट्स में चीफ गेस्ट कौन था ये पूछा था, तो आई थिंक ओम बिरला थे चीफ गेस्ट, ऑप्शन में आई थिंक ये था। आ, इंडिया और कौन को प्रेसिडेंट इलेक्ट हुआ है इंटरनेशनल सोलर अलायंस के लिए, तो फ्रांस है, ये हमें पता होना चाहिए। और स्टार्ट भी आईएसए स्टार्ट किसने किया था ये भी पता होना चाहिए कि इंडिया ने किया स्टार्ट 2015 में, इंडिया एंड फ्रांस ने किया आई थिंक। सो ये था। फिर 10% से कितना इंक्रीज़ किया है नैव में, twelve, twelve percent of N A V, 12% था आंसर इसका। ये मुझे पता नहीं था बट लोग क्लिनिक बोल रहे थे, आप चेक कर लीजिएगा इसका, एग्रीकल्चर क्लिनिक समथिंग, तो क्लिनिक है इसका। फिर I F S C A का वेरिएबल कैपिटल कम्युनिटी का कमेटी हेड कौन है, तो आई थिंक एम एस साहू होंगे, मैंने मार्क नहीं किया बट ये आंसर ही दिख रहा था। गुलाम अब्बास मुंतासिर, इनका रिसेंटली डेथ हो गया, पास्ड अवे, तो ये कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, तो ये बास्केटबॉल प्लेयर है। फिर हाईएस्ट यूपीआई ट्रांजैक्शन 80% थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर्स जिनका 80-81% के आसपास होता है, तो वो ऑप्शन कुछ कुछ दिए थे, तो फ़ोन पे एंड गूगल पे ये सबसे ज़्यादा चलता है, तो 81% ऑलमोस्ट यही वॉल्यूम लेते हैं, तो ये आंसर था। फिर एक open credit enablement network question related इससे था कुछ, फिर ये तो शायद कवर हो गया। सह्याद्री फर्स्ट, ये ग्रेप्स के लिए नासिक है।
क्रेडिट डिपॉजिट रेशियो किस रीजन में लोएस्ट था? I think forty four point कुछ परसेंट दिया हुआ था, तो आई थिंक वो ईस्टर्न होगा। ये मेरा, ये मैंने गलती कर दिया, नॉर्थ ईस्ट मैंने शायद मार्क कर दिया, आई थिंक ईस्टर्न है। तो एक ये क्वेश्चन था। फिर गोल्ड फाइननेस किससे होता है मेजर, तो ये हॉल मार्क, ये आपने सुना भी होगा और देखा भी होगा लोगो इसका। फिर एक electric, first electric I think moto F one car या कुछ तो वैसा था कि किसने बनाया है, तो आई I T Madras है उसका आंसर, किस आई I T ने बनाया है। फिर प्रमोटर शेयर अब कितने से कितना इंक्रीज़ हो गया है और कितने साल के बाद ये इंक्रीज़ होता है, तो ये हो सकता है, तो ये ट्वेंटी सिक्स परसेंट है। तो लगभग इतने क्वेश्चंस हुए। तो मेरे अटेम्प्ट्स इसमें थर्टी है, इसमें मुझे और वन पॉइंट टू मार्क्स ईच है, तो मुझे लगता है, अ, ट्वेंटी प्लस तो मुझे आराम से मिल जाएंगे। चार पाँच ही ऐसे मुझे दिखे हैं जो गलत है, बाकी देखते हैं एक दो और आगे पीछे कुछ गलत हो सकता है, तो ट्वेंटी प्लस तो इसमें आ जाना चाहिए। तो ये रहा जीए का एनालिसिस। तो मैं बोलूँगा मॉडरेट था, हार्ड भी नहीं बोलूँगा मैं। I think S B I clerk mains का शायद जिससे थोड़ा ज़्यादा हार्ड था, बट हाँ ये बोलूँगा कि ईजी भी नहीं था एकदम कि सब लेके आ जाए बहुत अच्छे नंबर। तो इतना तो था कि मैंने काफ़ी किया था तब मेरे को इतना है, बाकी सबका अब मुझे पता नहीं कैसा हुआ है, आप बताइएगा मुझे कमेंट्स में आपको कैसा लगा जीए। सो इंग्लिश का मैं अभी आपको बताता हूँ। तो एक आरसी था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पे, आईसीटी पे, तो उसी पे कुछ कुछ क्वेश्चंस पूछे थे। आ, और क्वेश्चन का लेंथ मुझे काफ़ी लग रहा था कि सब इंग्लिश में लेंथी है। I B P S P O mains का इंग्लिश मुझे इनफैक्ट और S B I clerk mains का भी इंग्लिश ईजियर लगा था आज के इंग्लिश से। तो ये थोड़ा लेंथी लगा था, एक्सपीडिशियस का सिनोनिम पूछा था और एक्सपीडाइट मतलब एडवांस इंक्रीज, अब मुझे सब डाउट हो रहा था तो मैंने ये मार्क नहीं किया। तो इसमें सात आठ क्वेश्चन थे तो कुछ कुछ क्वेश्चंस किए। फिर लास्ट में ये आर सी भी था एक पांच क्वेश्चन क्लाइमेट डिफॉरेस्ट, तो इसमें पांच पैराग्राफ्स थे अलग अलग से दिए हुए। तो एक ये था, उसमें ए बी सी करके तीन स्टेटमेंट्स भी थे, उसमें से एरर कौन से में था वैसा भी कुछ क्वेश्चन पूछा था। फिर ये, ये अलग ही पैटर्न था इस बार, पांच स्टेटमेंट्स दिए थे, पांच सेंटेंसेस, उसमें एक एक एरर होगा और ऑप्शन में वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे एरर दिए थे। तो ये काफ़ी ट्रिकी है मेरे हिसाब से और काफ़ी ज़्यादा चांसेस है रॉन्ग होने के ये वाले, क्योंकि बहुत एक तो लेंथी था और ध्यान से करना पड़ रहा था ये। मैंने ज़्यादा, मैंने एक ही शायद अटेम्प्ट किया, मैंने बाकी स्किप किया क्योंकि बहुत चांसेस थे गलत ही होने के इसमें। फिर पैराजम्बल था, पैराजम्बल ईजी था एक्चुअली, ज़्यादा हार्ड नहीं था, मतलब पता चल रहा था। आई थिंक सी के बाद ए या बी मुझे याद नहीं आ रहा है, इतना मुझे याद है कि डी और एफ शायद साथ में था और बी और ई ऐसा कुछ था। डी एफ बी का बहुत लोग ने एफ डी किया होगा मे बी, बट इतना श्योर है कि देखिए एक ही रॉन्ग अगर होगा तो बाकी ये तीनों साथ में, ये तीनों साथ में ही चलेंगे और ए होगा फिर इधर। तो ऐसा कुछ पैटर्न था I think C A D F B E. तो इसके रिलेटेड क्वेश्चन थे पैराजम्बल्स के पांच क्वेश्चन। सेंटेंस अरेंजमेंट, ये, ये ओल्ड पैटर्न था, ये ओल्ड पैटर्न ही था और इजी था, हार्ड नहीं था। इसमें फिर एक कनेक्टर्स एट द स्टार्ट वाले ये ऐसे थे कि पहले स्वैप करना था, तो स्वैपिंग वाला तो ईजी था, कनेक्टर वाला थोड़ा ट्रिकी था, बट ये भी हो जाता। तो एक ये था सेकंड क्वेश्चन में कनेक्टर से पूछ रहे थे कि कैसे कनेक्ट होके कौन सा सही होगा ग्रामेटिकली। तो इंग्लिश लगभग इतना था, तो मैं बोलूँगा इसका भी लेवल मॉडरेट है। Generally English easy to moderate होता है, बट ये मॉडरेट, मॉडरेट टू टफ लगा मुझे। तो लोग मॉडरेट ऐसे बोल रहे हैं, मुझे मॉडरेट टू टफ लगा क्योंकि कुछ कुछ टफ भी थे क्वेश्चंस, ऐसे ट्रिकी भी थे। तो देखते हैं कैसा होता है। और तो मैंने ट्वेंटी फोर अटैम्प्ट किया इंग्लिश में और थर्टी फाइव क्वेश्चन से फोर्टी मार्क्स। इसमें कुछ मेंशन नहीं था एक मार्क या दो मार्क का, तो मुझे लगता है हम सीधा फोर्टी को थर्टी फाइव से डिवाइड करके देख सकते हैं, तो वन पॉइंट वन फोर शायद एक question one point one four marks का हो, ऐसा हो सकता है। तो आप इससे मल्टीप्लाई करके देखिएगा, आप मॉक्स में देखिएगा इंग्लिश का कैसा उस, उनने डिवाइड किया है, उसी के अकॉर्डिंगली हम भी करेंगे। सो, अब आता है क्वांट्स का सेक्शन। मैंने मेरे से सात ही अटैम्प्ट हुए। मैंने एक, एक में बहुत ख़राब अटक गया और मुझे नहीं अटकना चाहिए था। इनफैक्ट मैंने I B P S P O mains में अठारह मार्क्स का किया था आई बी पी एस में, तो काफ़ी डिसअपॉइंटेड था मैं मैथ्स के बाद एक्चुअली कि इतनी ज़्यादा कर पाया, और जबकि थे क्वेश्चंस बनाने लायक आगे मैंने देखे, बट टाइम ज़्यादा बचा नहीं मेरे पास क्योंकि मैं एक में अटक गया जो मैंने बहुत टाइम वेस्ट कर दिया, तो इधर मैं ज़्यादा नहीं कर पाया, इसी के चलते डिसअपॉइंटेड हूँ मैं। अगर ये शायद अच्छा करता तो एकदम श्योर ही रहता कि सिलेक्शन ही हो जाएगा, बट ठीक है, कट ऑफ तो फिर भी मुझे पता है क्लियर होना चाहिए। लेट्स सी क्या होता है अब तो, कितना सही गलत हो। आई होप सब सही जितना किया हो अच्छा खासा सही हो। सो, इसमें क्वाड्रेटिक बेस्ड क्वेश्चन थे, आजकल क्वाड्रेटिक बेस्ड काफ़ी पूछते हैं, तो आप ध्यान दीजिए इस टॉपिक पे। तो क्वाड्रेटिक बेस्ड चार से पाँच क्वेश्चन थे लगभग, नॉर्मल ही थे। उसमें रूट्स का रिलेशन दिया हुआ था किसी किसी में, या रूट्स या रूट्स मेंशन थे। तो ये क्या होता है, ये आपको बस इक्वेट करना है ये रूट्स अंदर इक्वेशंस में, आपको पी क्यू टी वो सब सबके वैल्यू मिल जाएंगे। किसी में ए बी सी का था, रिलेशंस दिए थे three C greater than B, वैसे वैसे रिलेशन दिए थे, और लिखा था बी और पी प्राइम नंबर है, उसमें बी या पी में से कुछ तो एक ग्रेटर देन इलेवन है, पी ग्रेटर देन बी है, ये सब ऐसे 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 रिलेशंस दिए हुए थे। तो इससे आप निकाल सकते थे ये वैल्यूज़, तो ये मैंने कर लिए। और आई थिंक डेटा सफिशेंसी का एक क्वेश्चन था, एस आई सी है और भी एक दो के। मैंने तो ज़्यादा भाई क्वेश्चन ही नहीं देख पाया क्योंकि एक जगह मैं जो अटका उधर मैंने ये वाले में मैं अटका तो मैंने इधर बहुत टाइम वेस्ट कर दिया। फिर स्कैटर ग्राफ था ये वाला, प्रोबेबिलिटी और ये सब था, इसमें मुझे नहीं करना चाहिए था एक्चुअली, बट ठीक है, अब जो हुआ सो हुआ। मिक्सचर बेस्ड केसलेट था, तीन क्वेश्चन आई थिंक थे, मिल्क वाटर वैसा, फाइव इस टू थ्री का रेशियो था मिल्क और वाटर का, तो ये डुएबल था एक्चुअली। ये आप ऑप्शन से ही उठाते तो आपको पता चल जाता, एक्स एम एल निकाला और फिर X M L milk add कर दिया तो रेशियो आई थिंक कुछ seventy five is to thirteen आया था। तो टू सिक्सटी फोर की क्या मुझे याद नहीं आ रहा है, ये आई थिंक करोगे आप तो आपको इनिशियल, इनिशियल अगर ये मिक्सचर रहेगा तो आपको शायद ये रेशियो आ जाता है। तो ये ऑप्शन से कर लिया था शायद मैंने, तो ये वाला क्वेश्चन कर लिया। बाकी तो फिर मैं ज़्यादा देख नहीं पाया, इसी में मेरे हो गए थे छः सात, जो सात क्वेश्चन आठ क्वेश्चन किए मैंने। नंबर सीरीज़ बेस्ड फिर भी था एक क्वेश्चन जो मैंने सुना, बाकी तो मुझे पता नहीं, आप बताइएगा आपका कैसा हुआ क्वांट्स। सो इसमें मेरे इतने अटैम्प्ट्स हुए और one point six six marks each है क्वांट्स। अब आया एल आर, तो हाँ लेवल का बात करूँ तो मॉडरेट टू टफ ऑफकोर्स, आजकल क्वांट्स का यही लेवल आ रहा है हर मेंस में, जैसे कि आप देख रहे हैं। सो कोडेड ब्लड रिलेशंस थे, स्टार्टिंग ही आई थिंक वैसे हुआ था, तो इजी था ये, ये तो मैं बोलूँगा इजी, मेंस के हिसाब से इजी था, आप कर सकते थे, ज़्यादा कुछ नहीं था। कोडेड सिलोजिज्म था, ये भी इजी था, ज़्यादा हार्ड नहीं था। कोडेड डायरेक्शन था, ये मैं बोलूँगा इजी नहीं था, थोड़ा करना पड़ता मतलब सॉल्व, बहुत इजी भी नहीं था, ये मैंने नहीं किया। कोडेड डायरेक्शन था, आ, इसमें आई थिंक वैसा कुछ था, A B C D E F छः वैसे लोग थे और फिर नॉर्थ साउथ वैसे कुछ कुछ जा रहे थे, इसमें ऐसा था। फिर एक ये था, इसमें वावेल्स कॉन्सोनेंट वाला एक था, ऐसा कुछ तीन तीन वर्ड्स थे आई थिंक, ऐसे तीन तीन लेटर्स, तीन तीन लेटर्स थे, लेटर्स के ऐसे स्ट्रिंग्स थे पांच, और कंडीशन था, दो कंडीशन था, और एक कंडीशन में आई थिंक वावल से अगर वर्ड स्टार्ट हो रहा है तो एंड में आप कॉन्सोनेंट ऐड करो कि सही बने, स्टार्ट में आप कॉन्सोनेंट ऐड करो कि सही वर्ड बने। तो आई थिंक एक वर्ड मोड बना था और एक कुछ तो वर्ड बना था, और फिर उनने कुछ तो पूछा था कि राइट से थर्ड या कुछ वैसा पूछा था, और उसके बीच में कितने अल्फ़ाबेट्स आ रहे हैं, आई थिंक ओ से टी आया था और चार बन रहे पी क्यू आर एस, तो चार होगा शायद, ऐसा कुछ था, मुझे याद नहीं है एग्जैक्टली, बट ये शायद मैंने अटैम्प्ट किया था। तो एक ये था, और भी कुछ तो था इसमें, आ, याद नहीं आ रहा मुझे। और मशीन इनपुट आउटपुट था, ये इजी था। तो ये वैसा था कि फाइव फाइव और बीच का नंबर आई थिंक सेम रह रहा था और लास्ट का भी कुछ नंबर था वो, तो ये मल्टीप्लाई हो रहे थे एक्चुअली, फाइव ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और इधर का भी जो नंबर था वो मल्टीप्लाई होके कुछ बन रहा था। तो इजी था ये, मैं तो बोलूँगा। पहला स्टेप अगर पता चल जाता तो फिर सब पता चल जाता। पहला स्टेप में ही मुझे टाइम लगा, बट फिर ये पता चल गया तो ये बन गया। फिर क्रिटिकल रीजनिंग के छः क्वेश्चंस थे आई थिंक, पाँच से छः, तो ठीक थे, मतलब इतना अटेम्प्ट मैं तो नहीं करता, एक आध मैंने किया है बस, ज़्यादा नहीं किया। फिर डेटा सफिशेंसी के थे, आ, इसमें एक तो लगता है स्पाइडरमैन और वो सब मूवीज़ रिलेटेड थे, सर्कुलर बेस्ड, तो एक मैंने वो किया आई थिंक, और एक और मैंने किया है इसमें, आ, उसमें इधर और इधर स्टेटमेंट से आ रहा था, एक और जो था उसमें मुझे याद नहीं आ रहा कौन सा था, तो मैंने दो किए थे इसमें। सो, एक सेल मैंने पजल एक भी नहीं किया शायद, फ्लैट्स एंड फ्लोर बेस्ड था एक चार क्वेश्चन का, एक सेल्स बेस्ड पजल था, फिर एक डायरेक्शन पॉसिबिलिटी था, आठ मीटर का गैप दिया था सब में। और ये वाला तो सिक्स ट्रायंगल्स वाला तो देख के ही छोड़ दिया मैंने कि क्या ही मतलब इतना क्या ही बना है। फिर वीक का था कुछ, वीकली सिक्स डेज और वैसा कुछ था। तो मेरा तेरह अटैम्प्ट हुआ, तेरह अटैम्प्ट किया मैंने, और one point two five marks each है। सो ठीक है, रीजनिंग का इतना नहीं है, मैं मैथ्स से ही थोड़ा डिसअपॉइंटेड था, बाकी ठीक है। फिर डिस्क्रिप्टिव का बात करें तो लेटर से स्टार्ट हुआ था, बीस मार्क का है लेटर, उसमें तीन तीन ऑप्शंस थे, तीन ऑप्शंस थे, तो तीन का मुझे याद नहीं, बट हाँ ऐसे थे टू एडिटर, एक एडिटर को लिखना था यूथ इन डिप्रेशन के लिए और क्या स्टेप्स ले सकते हैं डिक्रीज़ करने के लिए, और एक conversion of minor to major account था, तो मैंने ये वाला लिखा है इसमें, क्योंकि ऐसे वाले काफ़ी to manager of the bank ऐसे वाले मैंने लिखे थे, तो मैंने यही लिख दिया। तो आपको पता है लेटर पे फॉर्मेट पे भी मार्क्स होते हैं, तो पहले लेटर का फॉर्मेट हुआ, आपका एड्रेस, डेट, जिसको भेज रहे हो उसका एड्रेस, फिर सब्जेक्ट आता है, फिर सर आता है, फिर आप लिखना चालू कर सकते हैं कि आपका बैंक अकाउंट है, ये आपका सेविंग्स अकाउंट नंबर है, आप क्यों लिख रहे हो लेटर कन्वर्जन के लिए, तो यही सब लिखना था बेसिकली, और डिटेल्स थोड़ा कुछ मेंशन करना था बाकी कि आपको ये ऑथराइज सिग्नेटरी भी बनना है वो सब। सो ये मैंने लिखा इसमें। और फिर ऐसे था थ्री हंड्रेड वर्ड्स का, उसमें एक girls and boys equality for development of India एक था, एक फाइनेंशियल लिटरेसी था, is the key to financial freedom, तो एक ये था, तो मैंने यही वाला लिखा है। तो ऐसे 300 वर्ड्स का था और 30 मार्क्स का था। तो ये रहा self given analysis मेरा। तो मेरे अटेम्प्ट्स कितने हुए, जीए में 30, इंग्लिश में 24, मैथ्स में 7 और एलआर में 13। बट ये ध्यान पे रखिए कि हर क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन एक नंबर का नहीं है, I think एक नंबर से ज़्यादा ही है। तो जो अटेम्प्ट्स है मार्क्स उससे ज़्यादा ही होगा डेफिनेटली। तो ये कितना होता है, 74 होता है, तो ये ज़्यादा तो नहीं है। प्लस अब पता नहीं कितना डिस्क्रिप्टिव में आता है, डिस्क्रिप्टिव में कितना आएगा, प्लस इसमें कितना नेगेटिव होगा। तो इसमें तो मुझे पता है कि मेरे पाँच छः रॉन्ग हो सकते हैं, बाकी राइट है मुझे क्योंकि पता था। आ, तो मैं हमेशा ऐसा ही स्ट्रैटेजी यूज़ कर रहा हूँ अभी जीए में। अगर मेरा 22 प्लस या 20 प्लस हो जा रहा है तो मुझे पता है इतना तो मुझे डेफिनेटली मिलने वाला है, तो मैं 4-5 थोड़ा गेस कर लेता हूँ। बेसिकली मतलब मुझे जो लगता है क्लोज़ है वो वाले गेस करता हूँ मैं, बाकी नहीं करता ऑब्वियसली। तो मुझे लगता है मुझे 24 या 25 के अराउंड तो आ ही जाएगा जीए में। बाकी मुझे क्योंकि दिख रहा है कि मेरे सही है मोस्टली, तो उतना आ जाएगा। तो इंग्लिश में अब पता नहीं कैसा क्या होता है क्योंकि इंग्लिश थोड़ा टफ था और मैथ्स तो बेसिकली सब मोस्टली राइट ही होगा। और एलआर भी एक बस मैंने आ, इसमें एक क्वेश्चन बस मैंने क्रिटिकल रीजनिंग का किया है, बाकी तो I think right होगा। तो देखते हैं कितना नंबर आता है। मतलब I am expecting 100 to 110 के रेंज में तो आना ही चाहिए। कट ऑफ तो क्लियर हो जाएगा, but let's see, I hope cut off थोड़ा नीचे जाए इस साल, कि थोड़ा अच्छा रहे, मतलब रेंज मार्क्स और कट ऑफ का गैप अच्छा रहे। तो पिछले साल 2021-2 का कट ऑफ 90, ट्वेंटी टू का cut off basically 94 point something था जनरल के लिए। तो इस बार मुझे लगता है 90 प्लस माइनस 5 ही होगा। मैं इधर लिख लेता हूँ कट ऑफ एक्सपेक्टेड जो है अटेम्प्ट से जितना मुझे दिख रहा है, बहुत लोग के कम भी अटेम्प्ट है, किसी किसी के अच्छे भी है काफ़ी, बट ज़्यादा नहीं है वो लोग। तो उसके हिसाब से मुझे लग रहा है 90 प्लस माइनस 5 का रेंज ही लग रहा है, उससे ज़्यादा तो नहीं जाएगा। तो आप कभी भी रेंज देखो देखोगे, मैंने एस बी आई के रेंज देखे हैं मतलब कट ऑफ्स के, तो 88, 93, 94 लगभग, मतलब 88 टू 95 ज़्यादा रेंज करता है पेपर के जो भी वैकेंसी हो। तो बेसिकली इस बार वैकेंसी कम भी हुआ तो भी आपने देखा कि प्रीलिम्स में भी कट ऑफ माइनस फोर गिर गया, तो मेंस में क्यों नहीं हो सकता, मेंस में भी ऐसा हो सकता है। आई होप 90 के आसपास हो कट ऑफ, या इससे मैं तो चाहूँगा सब चाहेंगे कि कमी हो, बट लेट्स सी। आप बताइए आपको क्या लगता है कमेंट में कि क्या कट ऑफ जा सकता है और आपके अटेम्प्ट्स कितने थे और आपको कैसा लगा आज का paper. So that's it from my side, and do subscribe my channel if you are here for the first time, so that you, uh, so that you don't miss out on any update. And thank you, stay tuned.